हेलो जी दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं सब? आई होप सब बढ़िया से होंगे। और आज एक वीडियो, स्पेशल वीडियो लेके आया हूँ, एक fourlane की अपडेट आपके लिए लेके आया हूँ। बहुत से लोग इस वेट में हैं कि यार ये fourlane का क्या फंडा चल रहा है, टनलें कभी बंद हो जा रही हैं। और जो हमारा जगातखाना वाला एक लिंक था जहाँ पे हम fourlane पे मिलते थे वो भी बंद हो जा रहा है बीच बीच में। कुछ लोकल लोग की भी परेशानी बता रहे हैं। सारा इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमने स्टार्ट किया यहाँ पे बद्दी से हम चले थे और नालागढ़ होके पंजैरा होके, और ये जो स्पॉट आप देख पा रहे हैं, जो जगह है, ये है स्वारघाट। और स्वारघाट से हम आ, अगर मैं अपडेट दूँ आपको कैंची मोड़ वाली टनल का, जो कैंची मोड़ है किरतपुर से अगर आप आ रहे हैं तो वहाँ पे जो टनल है वो कम्प्लीटली बंद है। उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी जो मैं कहना चाहूँगा कि वो बंद है, इसलिए हमने राइट साइड ली, जो पंजपीरी वाला जो एक लिंक जोड़ता है हमें जगातखाना की तरफ, वहाँ पे हम जाएंगे। और मेरे दोस्तों ने भी बताया कि यार तीनों मतलब जो लिंक हैं वो कम्प्लीटली बंद कर दिए गए हैं, पुलिस वाले किसी को नहीं जाने दे रहे हैं। और जो लोकल लोग वहाँ के जाना चाहते हैं, अक्सर लोग बोल देते हैं कि ठीक है मुझे ज्योरी पत्तन या जगातखाना तक जाना है, तो वहाँ उनसे आधार कार्ड के बारे में पूछा जा रहा है। तो हम फैक्ट चेक करने के लिए निकले यहाँ से बद्दी से, और फ़िलहाल हम बाइक के ऊपर हैं। और हमारे साथ भी देखिए परमार वाला, मतलब इस अक्सर ये जो परमार वाले ये जो ड्राइवर हैं भाई साहब, इनका नाम बड़ा तगड़ा चलता है कि ओवरटेकिंग और फास्ट जो ड्राइविंग है। <laughs> लेकिन वही है कि किसी ना किसी की जान लेंगी ये, जैसा आज मतलब बिल्कुल नियर मिस था मेरे साथ भी। और मैंने बोला भाई ऊपर ही चढ़ा दे, कोई बात नहीं, ख़त्म कर दे ज़िंदगी, वैसे भी क्या ज़िंदगी में रखा है, कोई फ़ायदा नहीं है इस ज़िंदगी का, वैसे भी नाम तेरा आएगा। अभी ये फर्स्ट जो एक लिंक निकलता है नीचे fourlane पे निकलते हैं रेस्ट हाउस के जस्ट साथ में, यहाँ पुलिस वाले खड़े थे, टूरिस्ट यहाँ पे भी बहस कर रहे थे कि भाई जाने दो, पुलिस वाले ने बिल्कुल ही मना किया। और इसके बाद हम निकलेंगे पंजपीरी की तरफ, जो नेक्स्ट जहाँ से मेन जाया जाता है कि ठीक है यार अगर आपने कैंची मोड़ से नहीं जाने देना है तो हमें इस लिंक रोड से जाने दें। तो वहाँ के लिए हम निकले और देखते हैं कि क्या वहाँ से हमें जाने देंगे। जो डेट स्टैम्प है उसके ऊपर ना जाएं, बैटरी जब निकाल देते हैं कैमरे की तो रीसेट हो जाती है, लेकिन टाइमिंग सही है, चार बज के छप्पन मिनट एग्जैक्टली हो चुके हैं और हम पहुंच चुके हैं पंजपीरी के पास। और पंजपीरी में यहाँ पे इस लिंक के पास अब देखेंगे कि जाने दे रहे हैं। फ़िलहाल जो हमारे पुलिस वाले भाई साहब हैं, इनके इशारों की तरफ देखें तो गाड़ियों को सीधा आगे जाने के लिए कह रहे थे। नीचे का जो ट्रैफिक था वो रुका हुआ था, तो इन्होंने बोला कि ठीक है आगे की तरफ को निकलें। और यहाँ मैंने भी सोचा कि शायद मेरे को भी गंबर पुल से निकलना पड़ेगा, लेकिन नहीं, मैंने साइड में बाइक लगाई और मुझे इन्होंने बोला कि ठीक है आप जा सकते हैं यहाँ से। तो जो पंजपीरी वाला जो लिंक है जो जगातखाना से कनेक्ट करता है, आप वहाँ से जा सकते हैं। आप टाइम देख सकते हैं चार बज के अट्ठावन मिनट तकरीबन, मतलब पाँच बज चुके हैं शाम के। और ये डेट है आज की, मतलब तीस तारीख है आज, तीस जून। तो यहाँ पे अब बात करते हैं कुछ जो लोकल लोग की, लोगों की बात चल रही थी। मैंने कुछ वीडियोस देखी जिसमें कमेंटिंग बहुत नेगेटिव आ रही थी लोकल जो जगातखाना के नियर बाय रहते हैं उनके ख़िलाफ़ कि भाई इनका बिहेवियर सही नहीं है, लोग लड़ते हैं अक्सर यहाँ पे, रास्ता जाम कर रहे हैं। भाई देखिए आप, आपके सामने देख सकते हैं यहाँ पे ये जो रोड है, इस रोड को देखिए आप, ये कहीं से fourlane लग रहा है या फिर ये कहीं से आपको ऐसा जीटी रोड लग रहा है कि इसमें आराम से ट्रैफिक निकल सकता है। एक गाड़ी है जो रुक रुक के पास दे रही है, मतलब यहाँ पे अगर बड़ी गाड़ी गाड़ी आ जाएगी जैसे कि ट्रक वगैरह, तब तो सोचो फिर कितना मुश्किल हो रहा है। और ट्रैफिक अगर आप देखें, धड़ाधड़ ट्रैफिक चल रहा है यार इस तरीके, मतलब और मैं खुद हैरान था, मतलब इतनी गाड़ियाँ एकदम से डाइवर्ट हो चुकी हैं। और ऑब्वियस सी बात है कि अगर मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ, मेरे पास टैक्सी है अपनी, और मैं सोचूंगा कि मैं शॉर्टकट अपनाऊँ जहाँ से मेरा तेल बचे। और ऑब्वियस सी बात है कि ठीक है, fourlane को इन्होंने टेम्परेरी खोल भी दिया था। अब हम जिस जगह पे हैं ये है जगातखाना, और यहाँ के जो मैंने बात करी थी कि कंट्रोवर्सी हो रही है काफ़ी टाइम से। अब देखिए आप रोड की हालत, रोड इस तरीके का है कि ये जस्ट एक लिंक रोड है और पूरे fourlane का ट्रैफिक यहाँ पे जब आ जाता है तो आप सामने लगा लीजिए हिसाब किताब कि बाइक वाले को ही कितनी दिक्कत हो रही है। सामने मकान है लोगों की, कुछ दुकानें भी हैं, बहुत कीमती सामान भी होता है दुकानों में, और सामान रखा किस लिए जाता है कि बिके। अगर उसकी हालत ऐसी हो जाती है, मतलब धूल मिट्टी से भरा हो, कौन खरीदेगा इस सामान को। और लोकल लोगों की अगर देखिए आप साइड में किस तरह का हो चुका है ये रोड, और जाम अक्सर लगे रहते हैं, तो लोगों की शिकायत, अगर मैं एज ए लोकल वहाँ का सोचूं तो अगर मेरा घर होता वहाँ पे, आप मान के चलिए यार कि आपके घर में अक्सर दो तीन लोग आते जाते रहते हैं, सडनली पूरा गांव उठ के आएगा तो आपको कैसा लगेगा, ठीक है। तो इनका रिएक्शन बनता है ऐसा। टूरिस्ट अपनी जगह पे सही हैं कि भाई दिक्कतें हो रही हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने पहले बोला कि हमने ट्रायल के लिए खोल दिया है, बाद में बोल रहे हैं कि नहीं हमने आपकी उसके लिए, और कहीं ना कहीं सही भी है, पहाड़ खिसक रहे हैं और कोई पता नहीं आपके ऊपर क्या मुसीबत आ जाए और फिर आप बोलेंगे कि, तो इसलिए अब मुझे ही लगा लीजिए, मैं बाइक लेके यहाँ से निकला, सात समंदर पार, देखा कितना बड़ा समंदर मैंने पार किया, और आगे सीधा जस्ट एक इशारा किया एक बंदे ने कि रोड क्लोज है बस, तो हमें एक किलोमीटर का फिर से चक्कर पड़ा। तो ये फ्रस्ट्रेशन होती है, पेशेंस आजकल किसी में भी नहीं है। मैं अपनी बात करूं तो मैंने बोला यार बताना तो चाहिए था ना, हर कोई बंदा ये ढूंढ रहा है कि ठीक है भाई गाइड तो कर दो एटलीस्ट। लेकिन जहाँ से हम निकले, अभी मैं जाऊँगा आगे, जहाँ से हम निकले वहाँ पे गार्ड खड़ा था, अगर मैं उससे पूछ लेता कि भाई मैं किस तरफ से निकलूँ तो शायद मुझे एक किलोमीटर आने आ, ना आना पड़े, लेकिन जल्दी थी। और ये कहीं ना कहीं हो रही है गलतियाँ। देखिए लोकल वहाँ के जो हैं उनको भी गलत कहना सही नहीं है। मैंने कमेंट पे देखा कि काफ़ी लोग बोल रहे हैं इनके बाप का रोड है, ऐसा है वैसा है। भाई सोचो यार, उनको दिक्कतें हो रही हैं, रोड मतलब धूल मिट्टी इतनी उठ रही है और सडनली ये लोग भी मतलब परेशान हो चुके हैं, दिन रात इतना ट्रैफिक है, टी पड़ी हर एक चीज़ मतलब इनको फेस करनी पड़ रही है, तो इनका गुस्सा भी जायज़ है अपनी जगह। आप सही हैं। व्हीकल्स वालों की बात करें, जैसे मैं अगर चंडीगढ़ से निकल रहा हूँ, दिल्ली से आ रहा हूँ, तो यार मैं भी सोचूंगा कि मेरा चार लीटर पेट्रोल बचे, पाँच लीटर पेट्रोल बचे, तो मैं भी कहीं ना कहीं सेविंग की तरफ तो जाऊँगा। और गवर्नमेंट को भी कोसूंगा इस बात के लिए कि आपने खोला ही क्यों, फिर ये बनाया ही क्यों जब आपसे संभल नहीं पा रहा है। एक्चुअली क्या है कि हिमाचल की जो पहाड़ियों की कटिंग है वो हमेशा कर्व्ड, मतलब कर्व्ड होती हैं। ये खड़ी कटिंग जो हुई है इसमें कई जगह पे पहाड़ खिसक रहे हैं और होता ही है। अभी फ़र्स्ट टाइम बरसात का मौसम है, होगा ये आते आते जो सही हो जाएगा, दो तीन सालों में सेट होगा। इस दौरान पेशेंस रखना पड़ेगा, सबको रखना पड़ेगा, एक दूसरे को कोसते रहेंगे, लड़ाई करते रहेंगे तो वो चीज़ सही नहीं है। ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप ज्योरी पतन से कनेक्ट मतलब ज्योरी पतन वाला रोड जो जगातखाना हो गया मतलब जगातखाना से fourlane पे कनेक्ट कर सकते हैं पंजपीरी से, बाकी अदर कहीं से भी लिंक सब बंद कर दिए गए हैं। और अगर आप ज़बरदस्ती आएंगे, मैंने देखी वीडियोस की बहुत से लोग बैरिकेटिंग हटा रहे हैं, हम जाएंगे। देखिए आपकी सुरक्षा आप, आपके हाथ में, आप फैमिली लेके जा रहे हैं, कुछ हो जाता है फैमिली यार आपके एक जल्दी के चक्कर में, कुछ सेविंग के चक्कर में फैमिली को भुगतना पड़े तो वो चीज़ सही नहीं है। हाँ ठीक है, आप सह प्रेमिका के साथ आ रहे हैं, लुत्फ़ उठाना चाहते हैं कि ठीक है जाम में फंस रहेंगे कोई बात नहीं, या कुछ हो रहा है हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फैमिली को प्लीज़ ना डालें अपनी किसी भी मुसीबत में। बाकी रोड यार तैयार बैठा है, ऐसा नहीं है गवर्नमेंट ने मतलब अगर बनाया, बीआरओ ने बनाया, हमारे लिए बनाया, थोड़ा सा दिन जब इतने साल वेट कर लिया, पिछले चार पाँच साल से काम चल रहा था तो थोड़े दिन और सही। बाकी टनल की आ, मतलब बहुत अच्छी सुंदरता देखने को मिल रही है, काम अंदर चल रहा है, लगे हुए हैं दिन रात, ऐसा नहीं है कि काम बंद कर दिया है गवर्नमेंट पूरी आ, <laughs> मतलब हाथ खड़े कर चुकी है, हम नहीं कर सकते, लगे हुए हैं। और आने वाले टाइम में टोल भी, अभी तो विदाउट टोल आप जा रहे हैं, जब टोल भी देना तब तो मतलब ज़रा सा भी पेशेंस नहीं रहेगा। तो इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई, दोस्तों को शेयर ज़रूर करें कि पंजपीरी से आप आ सकते हैं अगर घर की तरफ आ रहे हैं या फिर चंडीगढ़ की तरफ जा रहे हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।